हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
लॉकडाउन के बीच कश्मीर घाटी में आतंकवादी अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। कश्मीर घाटी में चार दिन में आज चौथा बड़ा एनकाउंटर चल रहा है। दो मई को हंदवाड़ा में एक बड़ा एनकाउंटर हुआ, जहां लश्कर के दो आतंकवादी ढेर हुए, लेकिन हमारे पांच जवान शहीद हुए। सेना के मुताबिक ये ऑपरेशन करीब पंद्रह घंटे चला था। उसके बाद दूसरा हमला चार मई को हुआ, जिसमें सीआरपीएफ के तीन जवान शहीद हुए थे। तीसरा हमला बड़गाम में ग्रेनेड के द्वारा किया गया। इस अटैक में भी दो जवान घायल हुए और आज Pulwama के पंपोर इलाके में मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने एक आतंकवादी को मार गिराया है। दोनों तरफ से गोलीबारी अभी भी जारी है। awantipora की अगर बात करें तो वहां सुरक्षा बलों ने हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकी riyaz naikoo को घेरा हुआ है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से पिछले कुछ दिनों से जम्मू कश्मीर में आतंकवादी सक्रिय हैं। सेना के साथ मुठभेड़ हर दूसरे दिन हो रही है। awantipora में जो एनकाउंटर चल रहा है, वहां से बड़ी खबर यह है कि हिजबुल के कमांडर riyaz naikoo की घेराबंदी कर ली गई है। riyaz naikoo पर कई पुलिस वालों की हत्या का आरोप है। ये तस्वीर आपके सामने है riyaz naikoo की। हिजबुल मुजाहिदीन का कमांडर है, बारह लाख रुपए का इनामी आतंकवादी है, मोस्ट वांटेड आतंकवादियों की लिस्ट में शामिल है riyaz naikoo. लगभग बत्तीस साल उम्र है इस आतंकवादी की। awantipora के दुर्बग का रहने वाला है। दो हज़ार सोलह में रेडार पर आया था नाइकू। कई पुलिस वालों की हत्या का आरोप है। ए प्लस प्लस कैटेगरी का आतंकी है ये। बुरहान वानी की मौत के बाद निशाने पर कई आतंकवादी घटनाओं का मास्टरमाइंड है और इस समय सेना ने इस आतंकवादी को घेरा हुआ है।